7.1.4 मार्टिन लूथर और धर्म सुधार मार्टिन लूथर जर्मनी के एक पादरी थे जो इस निशकरश पर पहुँचे कि बाहे कर्मकांडों के द्वारा मोक्ष पाना असंभव है इसे दैवी कृपा और अंताकरण की निजियास्था या विश्वास से ही प्राप्त किया जा सकता है उन्होंने सन 1517 में पोव द्वारा जारी माफी नामा के विरुद्ध 95 विचार बिंदु जारी किये और कहा कि ना ही पाप से इस तरह मुक्ति पाई जा सकती है और ना ही ऐसे बाहे कर्मों से मोक्ष पाया जा सकता है देखते देखते लूथर का दस्तावेद छपाई की मदद से दूर दूर तक फैल गया जनसाधारन से लेकर शाशकों ने भी उनका समर्थन किया पोप ने सन 1520 में लूथर को धर्म से बाहर कर दिया और उने अधार्मिक करार दिया उसी वर्ष लूथर ने तिन पुस्त के प्रकाशित करके अपने विचारों को जन सामाने के बीच फैलाया बाद में इस विचार ने प्रोटेस्टेंट सामप्रदाय का रूप लिया लूथर के पक्ष में व्यापक जन समर्थन को देखते हुए राजाओ द्वारा उनके खिलाफ कोई कदम नहीं उठाया जा सका जर्मनी के कई छोटी रियासतों ने अपने कैथोलिक सामराट पर दबाव डाला और सन 1555 में प्रजा को अपना धर्म प्रोटेस्टेंट या कैथोलिक चुन्ने का अधिकार दिया प्रोटेस्टेंट सामप्रदाय दरसल एक सामप्रदाय नहीं था उसमें लूथर, कैल्वीन, ज्विंगलिंग आधि के विचारों से प्रेरित अनेक धाराय थी अब प्रोटेस्टेंट सामप्रदाय की मुख्य विशेस्ताओं पर विचार करें हाला कि प्रोटेस्टेंट वाद में अनेक धाराय समलित थी फिर भी उनमें कुछ समानताएं हम पहचान सकते हैं पहला तो यह कि वे मानते हैं कि मोक्ष किसी बाहे कर्मकांड से नहीं मगर इश्वरी कृपा और आंतरिक विश्वास से प्राप्त हो सकता है इसका यह भी मतलब था कि मनुष्य को किसी पादरी या उसके द्वारा किये गये कर्मकांड के जरूरत नहीं है वे यहां तक मानते थे कि हर इसाई खुद एक पादरी बनकर इश्वर से संपर्क कर सकता है प्रोटेस्टेंट संपरदायों ने यह भी माना कि धर्मकी व्याख्या के लिए पादरी वर्ग पर निर्भण ना होकर हर इसाई को खुद बाइबल का अध्यन करके अपनी निजी व्याख्या करनी चाहिए इसे संपर बनाने के लिए उन्होंने बाइबल का प्रादेशिक भाशाओं में अनुवाद किया और छापा खानों की मदद से जन जन तक पहुचाया सन 1522 में लूथर ने बाइबल का जर्मन भाशा में अनुवाद किया इन सब बातों का प्रभाव कैथोलिक चर्च पर भी पड़ा चर्च में आंत्रिक सुधार का एक अभियान चला जिसे प्रती धर्म सुधार कहते हैं असीसी के सेंट फ्रांसिस चर्च में गरिबी की वकालत एक तरफ चर्च अथा संपत्ती शान और शौकत का प्रतीक बन रहा था तो दूसरी तरफ ऐसे कई धार्मिक वेक्ती हुए जिनोंने इसमसी के मूल संदेशों को जीवन में उतारने का प्रयास किया सेंट फ्रांसिस मृत्यू सन 1226 ऐसे ही एक संत थे वे इटली के असीसी शहर के एक धनी वैपारी परिवार में पैदा हुए थे मगर युवावस्था में उन्हें एहसास हुआ कि गरीब बन कर ही इश्वर तक पहुँचा जा सकता है वे अपना सब कुछ गरीबों को बाटने लगे जिस पर कुद्ध होकर उनके पिता ने उन्हें घर से बाहर कर दिया तब से उन्होंने शहर के सबसे गरीब लोगों के बीच रहकर खुद मांग कर खाने वाले और मजदूरी करने वाले का जीवन जिया यही नहीं उन्होंने यह भी माना कि प्रकृति के सारे जीवों जैसे पक्षियों वा जानवरों से प्रेम करना चाहिए यह माना जाता है कि वे पक्षियों वा जानवरों के साथ बात कर सकते थे उन्होंने यह भी प्रयास किया कि इसलामी सुल्तान और इसायों के बीच सुला हो पोप की अनुमती के साथ उन्होंने ऐसी महिलाओं वो पुरुशों का समू इस्थापित किया जो गरीबी में रहने और गरीबों के सेवा में विश्वास रखता था कुल मिलाकर धर्म सुधार आंदोलन का परिणाम केवल कैथोलिक धर्म के कुछ कुर्यूतियों का खात्मा करना ही नहीं था उसका सबसे युगांतर कारी परिणाम यह हुआ कि यूरोप की धर्मिक एक रूपता और चर्च का धर्म पर एकाधिकार समाप्त हुआ शुरू में इंग्लेंड जिसे देशों में यह प्रयास जरूर किया गया कि देश में एक राश्ट्रिय चर्च हो मगर समय के साथ धार्मिक सांप्रदायों की बहुलता पर अंकुष लगाना असंभव हो गया कालांतर में धर्म और राज के आपसी जुडाव को समाप्त किया गया यह वेक्तियों के अपने धर्म चुनने की स्वतंत्रता और शाषन में पंथ निर्पेक्षिता लाने में सहायक हुआ